So welcome back guys once again to my channel and आज मैं आपको बताऊंगा relay के बारे में। उससे पहले ये जो वीडियो है ना वो मोस्ट अवेटेड वीडियो है, ये आने वाला है ये relay की वीडियो जो है इसके बाद, ठीक है। तो मैं आपको relay के बारे में बता दूं, relay एक्चुअल में होता क्या है पहले तो ये देख लो। जो मैंने कुछ इमेज ले रखा है यहाँ पे, ठीक है। ये कुछ Types of relay हैं और relay का यूज अक्सर कहाँ होता है, इलेक्ट्रॉनिक और इलेक्ट्रिकल सर्किट में ऑटोमेटिक कंट्रोल करने के लिए, ठीक है। मेरे बातों से समझो अब, अच्छा पूरा देखना ताकि आधा ज्ञान में आप उछल ना जाओ, पूरे ज्ञान से स्थिर रहो, मैं ये चाहता हूँ। तो relay आज समझ लेना कि पैनल में लगाए क्यों जाते हैं। मोटर ड्रिवन पैकेज में अधिकतर relay होता है या फिर इंजन ड्रिवन है वो भी relay होता है। Relay का यूज हर जगह होता है, जहाँ भी इलेक्ट्रिकल डिस्ट्रीब्यूशन का काम हो रहा है वहाँ relay है। और ये relay तो हम हमें लगता है जो CNG CD में काम कर रहे हैं ना वो सब देखे होंगे कि ये relay कहाँ लगता है। मैक्सिमम पैनल में ये relay लगता है, ये 24 वोल्ट DC का relay है, ठीक है। और ये मैक्सिममली ऑनलाइन कंप्रेसर में लगता है, जो भी ऑनलाइन कंप्रेसर में काम किए हुए हैं। ये 230 वोल्ट रेटिंग की इस टाइप में relay दिखती है, ठीक है। तो मुझे लगता है कि आप सब अवेयर होंगे इस relay से। अब इस relay में कुछ मार्क किया गया है N O N C point, ठीक है। ये N C point, N O point, common point, N C point, N O point, common point. तो समझो एन सी पॉइंट क्या होता है, नॉर्मली क्लोज, यानी कि एक पॉइंट हुआ, ये एक पॉइंट हुआ, तो ये हो गया एन सी पॉइंट, ठीक है। और एन ओ पॉइंट क्या होता है, नॉर्मली ओपन, मतलब कि ये जाके ऐसे हो गया, तो ये हो गया नॉर्मली ओपन। अब इसके बीच में गैप आ गया, ठीक है। तो ये होता है एन ओ, एन सी और कॉमन। कॉमन पॉइंट आप कहीं भी इंसर्ट कर दो। पिन कितने हैं इसमें, 1 2 3 4 4, ये 8 पिन का relay है, ठीक है। अब चलो मैं आपको एक डेफिनेशन दे दूं कि what is relay. तो मैं अपने शब्दों में ये कहना चाहूंगा, relay is nothing just a switch which operate electrically. Relay क्या है, एक स्विच है जो इलेक्ट्रिकली ऑपरेट होता है। अब यहाँ पे मैंने एक स्क्रीनशॉट ले रखा है, इसमें क्या कह रहा है कि relay are devices that allow low voltage signals to control higher voltage circuit. समझे, इस इतने लाइन को अगर मैं आपको समझाऊं, तो इतने लाइन को अगर मैं समझाऊं तो आप समझने की कोशिश करना। ये जो लाइन बोला है ना कि relay are device that allow low voltage signal to control higher voltage circuit, इससे सीधा आपको क्या समझ में आता है कि जब आप किसी भी relay में लो वोल्टेज यानी कि 12 वोल्ट, 24 वोल्ट या 230 वोल्ट इतना सप्लाई दोगे, बट वो कंट्रोल किसको करता है, तो 415 वोल्ट के जो थ्री फेज मोटर लगे हैं जिसकी रेटिंग 37 किलोवाट है या फिर 23 किलोवाट है, या फिर आपके ऑनलाइन में जो लगे हुए हैं कितने किलोवाट का लगा है, 360 किलोवाट। अब इतने किलोवाट की जो मोटर है उसको कौन कंट्रोल कर रहा है, ऑन ऑफ कौन कर रहा है? आपके बस एक प्रेस करने से वो एक relay कर रहा है। तो relay क्या करता है कि जब आप उसको कमांड देते हो ना, जब आप उसको कमांड देते हो यानी कि पुश बटन की, सपोज, सपोज ये क्या है, ये, ये ऑन का कमांड लेगा, ठीक है, और ये ऑफ का कमांड लेगा, ऑफ का कमांड लेगा। समझिए बात को, दो relay हो गया, ये ऑन का कमांड ले रहा है, ये ऑफ का कमांड ले रहा है। तो जब आपने पुश बटन दिया तो ये एक्टिवेट होगा। जब ये एक्टिवेट होगा ना, जब ये एक्टिवेट होगा तो कमांड आगे जाएगा और जो कॉन्टैक्टर लगा होता है वो एनर्जाइज हो जाता है। देखिए कॉन्टैक्टर कैसे काम करता है, उसमें भी single phase दिया जाता है तभी जब वो कॉन्टैक्ट बनाता है। जब ये relay एनर्जाइज हो जाए ना तो उसके पास सप्लाई जाता है, वो कॉन्टैक्ट एनर्जाइज होके कॉन्टैक्ट बनाता है। फिर कॉन्टैक्टर का क्या काम होता है, मैंने एक वीडियो भी डाला होगा, आप, आपने शायद देखा होगा उस वीडियो पे। कॉन्टैक्टर क्या करता है, कॉन्टैक्ट बनाता है। कैसे बनाता है, वो भी इलेक्ट्रिकली कॉन्टैक्ट बनाता है। जब वो कॉइल एनर्जाइज होती है ना, कॉन्टैक्टर आप कभी भी देखोगे ना तो उसमें एक एड ऑन होता है। कॉन्टैक्टर में आप कभी भी देखोगे ना तो कॉन्टैक्टर कैसे होता है, एक ऐसा सिस्टम हो गया, एक ऐसा सिस्टम हो गया, तो ये हो जाता है आपका आर वाई बी और यहाँ होता है ए वन और ए टू। तो ए वन ए टू में जब हम सप्लाई देते हैं ना, ए वन ए टू में जब हम सप्लाई देते हैं तो ये एनर्जाइज होता है और यहाँ पिन होता है वो अंदर चला जाता है। तो फिर यहाँ इनपुट जो हमारे आर, आर वाई बी की इनपुट आ रही है और ये आउटपुट आ रही है। तो जब ये टच होता है ना, जब ये अंदर जाता है तो सप्लाई एनसी कर देता है, यानी कि सप्लाई आउट कर देता है। तो उस तरीके से काम करता है कॉन्टैक्टर। तो सेम relay भी वही चीज़ है, बट relay उसको कंट्रोल करने का काम करता है, ना कि ऑपरेट करने का काम करता है। ये डिफरेंट होता है कॉन्टैक्टर और relay में भी, ठीक है। तो बेसिक चीज यही था कि अच्छा relay के अलग-अलग टाइप भी होते हैं, 4 पिन, 2 पिन, 8 पिन, 16 पिन, अलग-अलग जगह पे यूज किया जाता है। और ये देख लो, इस कुछ इसके टाइप्स, जो relay के टाइप्स यहाँ पे दिया हुआ है, इसका स्क्रीनशॉट आप ले लो। और ये relay की कुछ पिन पॉइंट जैसे कि आपको दर्शाया गया यहाँ पे कि नॉर्मली क्लोज, मैं एक बार मार्क कर देता हूँ इसको, दर्शाया गया ये normally close, normally open, animation के थ्रू है, coil terminal, movable contact, coil terminal. अब इसका क्या है, इंटरनल स्ट्रक्चर कैसे होता है, इस तरीके से होता है, ठीक है। यानी कि नॉर्मली ओपन नॉर्मली क्लोज तो है, कॉइल टर्मिनल जब सिग्नल जाता है ना तो एक बार क्या करेगा, इधर जाएगा, एनसी हो गया, ठीक है, फिर इधर आएगा, एनओ हो गया, तो इस तरीके से ये वर्क करता है। तो मुझे लगता है कि आप समझ गए होंगे कि relay क्या होता है और ये काम कैसे करता है। और डीप वीडियो भी मैं आगे बनाऊंगा, बट एक बेसिक अंडरस्टैंडिंग के लिए मैं आपको बता दिया कि what is relay and its function.